अधिनायकवाद के पोषक देश के गृह मंत्री लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी के प्रतिमा का अनावरण कर रहे हैं। क्या क्या बोल जाते हैं अमित शाह जी। महंगाई पर बोलते ना, आप बोलते बेरोजगारी पर। जिनके हाथ लहूलुहान हो, जो अधिनायकवाद के पोषक हो, उनकी तकरीरें आज कहीं न कहीं bihar को निराशा दे गया। bihar के लोग वहां नहीं पहुंचे थे, कम संख्या में थे, बाहर से इंपोर्ट करके लाए गए थे लोग, लाद लाद करके, फिर भी भीड़ नहीं जुटी। लोकनायक जयप्रकाश नारायण अधिनायकवाद के खिलाफ बौराई सत्ता को नकेल कसी थी संपूर्ण क्रांति के माध्यम से। लेकिन आज देश में अधिनायकवाद के पोषक देश के गृह मंत्री लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी के प्रतिमा का अनावरण कर रहे हैं। आत्मा करा रही होगी जेपी कि जीवन पर्यंत हमने अधिनायकवाद के खिलाफ जो आवाजें उठाई थी, जो क्रांति का रूप लिया था और एक परिवर्तन आया था, आज अधिनायकवाद के पोषक हमारे ही मूर्ति का अनावरण कर रहे हैं। bihar में बिजली घर घर तक bihar की सरकार नीतीश जी के नेतृत्व में पहुंचा। क्या क्या बोल जाते हैं अमित शाह जी। महंगाई पर बोलते ना, आप बोलते बेरोजगारी पर। जिनके हाथ लहूलुहान हो, जो अधिनायकवाद के पोषक हो, उनकी तकरीरें आज कहीं न कहीं bihar को निराशा दे गया। bihar के लोग वहां नहीं पहुंचे थे, कम संख्या में थे, बाहर से इंपोर्ट करके लाए गए थे लोग, लाद लाद करके, फिर भी भीड़ नहीं जुटी। जेपी जी की जयंती के अवसर पर पूरा देश जहां जेपी को नमन ही नहीं कर रहा है, बल्कि उस ताजा यादों को कर रहा है कि आज देश के हालात कैसे है। इन हालातों से निकालने के लिए जेपी के अनुयायियों ने समान विचारधारा वाले दलों को एक कर करके इस बौराई सत्ता जो वर्तमान में बैठी है नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में उखाड़ फेंकेगी चौबीस। लोकनायक जयप्रकाश नारायण अधिनायकवाद के खिलाफ बौराई सत्ता को नकेल कसी थी संपूर्ण क्रांति के माध्यम से। लेकिन आज देश में अधिनायकवाद के पोषक देश के गृह मंत्री लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी के प्रतिमा का अनावरण कर रहे हैं। आत्मा करा रही होगी जेपी कि जीवन पर्यंत हमने अधिनायकवाद के खिलाफ जो आवाजें उठाई थी, जो क्रांति का रूप लिया था और एक परिवर्तन आया था, आज अधिनायकवाद के पोषक हमारे ही मूर्ति का अनावरण कर रहे हैं। bihar में बिजली घर घर तक bihar की सरकार नीतीश जी के नेतृत्व में पहुंचा। क्या क्या बोल जाते हैं अमित शाह जी। महंगाई पर बोलते ना, आप बोलते बेरोजगारी पर, जिनके हाथ लहूलुहान हो, जो अधिनायकवाद के पोषक हो, उनकी तकरीरें आज कहीं न कहीं bihar को निराशा दे गया। bihar के लोग वहां नहीं पहुंचे थे, कम संख्या में थे, बाहर से इंपोर्ट करके लाए गए थे लोग, लाद लाद करके, फिर भी भीड़ नहीं जुटी। जेपी जी के जयंती के अवसर पर पूरा देश जहां जेपी को नमन ही नहीं कर रहा है, बल्कि उस ताजा यादों को कर रहा है कि आज देश के हालात कैसे है। इन हालातों से निकालने के लिए जेपी के अनुयायियों ने समान विचारधारा वाले दलों को एक कर करके इस बौराई सत्ता जो वर्तमान में बैठी है नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, उखाड़ फेंकेगी चौबीस में।